मानिय प्रिधानमंत्री श्री नरेद्र भोदी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि कम से कम आपने लोगों को पकोड़े तलने की सलहा दी हाँ ये पकोड़े के रोजगार निश्यतुब से शाद अच्छा रोजगार है और आपने तो चाय बेची है तो आपको शाद चाय और पकोड़े का इस देश में बड़ा मेल रहा है इसलिए आपको मालूम है कि पकोड़े से कितना रोजगार मिलता है लेकिन कभी आप सोचते हैं कि आप इने तो कहा था कि दो करोड़ लोगों को युवाओं को हर साल रोजगार देंगे इसलिए इन पांच सालों में आपको लगबग दस करोड़ लोगों को रोजगार देना चीए था पर आज चार साल बीतने के बाद जब आप पूरी तरः से फेल हो चुके हैं रोजगार देने की तो बात आपने लोगों का जिनका रोजगार था वो रोजगार भी छील लिया उनके मुँका नेबाला चील लिया आपने तो मानिय मोधी जी प्रधानमंत्री जी आप रोजगार देने की बजाए लोगों को बेरोजगार करने की कला में माहिर नजराते हैं अब बड़े प्यार से आप उसी हालात में कहते हैं कि पकोड़े बेचो पकोड़े बेच कर रोजगार करो अगर पकोड़े ही बेचने हैं और प पकोड़े का कारोबार आपको दूँगा बताऊंगा और क्या ये मान लिया जाए क्योंकि आपने तैकर लिया है कि नौजवानों से पढ़ेली के नौजवानों से पकोड़े बिचवाएंगे इसलिए आगे लोग पढ़ ही निपाएं क्योंकि पकोड़ा बनाने के लिए पढ हो सरकार इसमें कोई मदद नहीं करेगी ये शडिंत है आपका क्या तो जो आप कर रहे हैं अगर देश का प्रधान मत्री रोजगार की उम्मी जगा कर युवाओं को पकोड़ा तलने की बात कहे तो कितना व्यंग कितना दर्द लोगों को महसूस होता है इसका अंदज शाद आपको नहीं है माने मौदी जी मौदी जी जरा एक बार नौजवानों के दिल में उतर के देखिए जरा उनकी जगे अपने आपको रख के देखिए जरा सोची है उनके विशह में क्या बीटती होगी नहीं दे सकते आप रोजगार तो ना भूलें ताकि सभी लेटिस्ट खबरें पहुंच सकें आपके सबसे पहले